Hello students, I am Manish Kumar Tiwari from the Brilliant Tutorials. आज आपके समक्ष प्रस्तुत है Science का मेन टॉपिक। Science किसे कहते हैं? What is science? The word science comes from the Latin word scientia which means to know. Thus the knowledge which man has gained through observation and experiments when organized systematically is called science. अर्थात विज्ञान क्या है तो हम जानेंगे। विज्ञान शब्द जो है एक लैटिन शब्द से आया है जिसका अर्थ यह जानना होता है कि ज्ञान जो मनुष्यों ने अवलोकन और प्रयोगों के माध्यम से आयोजित किया है, अर्जित किया है, उसी का व्यवस्थित रूप जो है वो आपका विज्ञान कहलाता है। अब विज्ञान के भी कई प्रकार होते हैं, इसे भी कई भागों में वर्गीकृत किया गया है, जिसमें से हम पढ़ेंगे अभी Natural Science के बारे में। Natural Science क्या होता है? तो science related to natural phenomena is called natural science. Natural science is fundamental science from which various branch such as engineering, medicine, astronomy, agriculture, geography, geology, Aeronautics, etc. have been derived. अर्थात प्राकृतिक घटना से संबंधित विज्ञान को ही हम लोग प्राकृतिक विज्ञान कहते हैं। प्राकृतिक विज्ञान के अंतर्गत में विज्ञान की कुछ शाखाएँ इस प्रकार से समावेशित की जाती हैं, जिसमें आपका इंजीनियरिंग, चिकित्सा, खगोल विज्ञान, कृषि विज्ञान, भूगोल, भूविज्ञान तथा वैमानिकी इत्यादि का ब्रांच आता है। Natural science can be classified into two main groups, biological science and physical science. Biological science क्या होता है? The science which deals with living things is called a biological science. जबकि Physical science में हम लोग पढ़ते हैं the science which deals with non living things is called physical science. अब हम जानेंगे इनके हिंदी रूपांतरण को।
तो हम जाने प्राकृतिक विज्ञान को मुख्यतः दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, जिसमें से पहला आपका आता है भौतिकी विज्ञान और दूसरा जो है वो आपका आता है जैविक विज्ञान। और भौतिक विज्ञान किसे कहते हैं? तो वह विज्ञान जो गैर जीवित चीज़ों से संबंधित होती है भौतिक विज्ञान कहलाती है, जबकि जैविक विज्ञान वह विज्ञान जो जीवित चीज़ों से संबंधित होती है जैविक विज्ञान कहलाती है। अब हम जानेंगे Physical science के बारे में। There are mainly two classes of physical science, physics and chemistry. Physics, the branch of science which deals with nature and natural phenomena, is called physics. In this branch we study about matter, energy and their mutual interaction. अब हम लोग जानेंगे केमिस्ट्री के बारे में। तो केमिस्ट्री एक अलग ब्रांच है जो Physics में नहीं पढ़ना है, मैं उसे केमिस्ट्री के क्लास में बता दिया करूँगा। अर्थात भौतिकी विज्ञान को दो भागों में वर्गीकृत किया गया है, भौतिकी तथा रसायन में। अब हम जानेंगे कि भौतिकी क्या है। विज्ञान की वह शाखा जो प्रकृति और प्राकृतिक घटनाओं से संबंधित है भौतिकी कहलाती है। इस शाखा में हम पदार्थ, ऊर्जा तथा परस्पर पारस्परिक क्रियाओं के बारे में अध्ययन करते हैं। The word physics come from the Greek word physis, which means nature. This word was the introduced by the ancient scientist Aristotle in the year 350 BC. अर्थात भौतिकी शब्द ग्रीक शब्द फ्यूसिस से आया है, जिसका अर्थ है यह जानना कि वैज्ञानिक अरस्तु द्वारा 350 ईसा पूर्व में पेश क्या किया गया था। बचा हुआ भाग अब अगले वीडियो में हम देख पाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर तथा कमेंट जरूर से जरूर करें।
Thebrillianttutorials CBSE and 3rd to 12th Amrapura Road, Naubatpur Lok Patna 8 lakh 1100.